एक कवि के लिए इससे बेहतर तो कुछ हो ही नहीं सकता कि यदि उसकी पंक्ति आ, मतलब एकदम मॉल में उपलब्ध हो और लोग इसको पहन के घूमें।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ तबस्सुम अली और आप देख रहे हैं Bolo Zindagi. इस वक्त मैं गांधी मैदान के खादी मॉल में हूँ, जहाँ पे मैं जब आई तो देखा कुछ अफरा तफरी मची हुई थी और कुछ जाने पहचाने चेहरे भी दिखे। तो आइए मिलते हैं एक बहुत ही फेमस और चर्चित चेहरे से, संजीव मुकेश जी, जिनकी कविताएँ तो वैसे ही लोगों में बहुत ज़्यादा प्रचलित है और अभी ये कुछ और अलग भी करने के लिए आए हैं। तो जानते हैं, वैसे मैं देख रही हूँ सर आपके T-शर्ट पे कुछ लिखा हुआ है, जरा दिखाएंगे आप? गांव का लड़का, ये शायद आपकी पंक्ति है, गांव का लड़का, जहाँ तक मैंने सुना है आपकी कविता में।
हाँ, जी जी जी।
तो जरा इसके बारे में बताइए सर, आप यहाँ पर हैं, क्या कर रहे हैं और यहाँ मतलब क्या उद्देश्य है ये जो सारा मैं देख रही हूँ तामझाम यहाँ पर?
देखिए सबसे बड़ी बात क्या है कि हम सारे लोग गांव से जुड़े हैं, लेकिन जैसे ही हम गांव से बाहर निकलते हैं तो हम देसी मुर्गी और विलायती बोल बोलने लगते हैं।
जी।
और जब आप देसी मुर्गी और विलायती बोल बोलना शुरू करेंगे तो आपके अंदर जो गांव है वो धीरे धीरे घटना शुरू हो जाता है और आपके अंदर जहां गांव का घटना शुरू होगा तो आप में आदमी हो, होना कम हो जाएंगे और मशीनी ज़्यादा बन जाएंगे। क्योंकि मैं शहर में रहता हूँ, मैं गांव से जुड़ा हूँ, शहर रहता हूँ, लेकिन जितने तमाम लोग मुझे सुन रहे होंगे या मुझे जानते हैं, सबको पता है कि मैं आ, हमेशा से हैशटैग चलाता हूँ गांव का लड़का और हमेशा बिहार को जीता हूँ, बाहर भी रहता हूँ जबकि दिल्ली रहता हूँ। तो, तो मेरा एक टारगेट ये था कि जब हम गांव से बाहर जाते हैं, शहर में रहते हैं, तो हम अपने गांव को भूलने लगते हैं और गांव को भूलने का मतलब अपनी अपनी आत्मा से दूर होते जा रहे हैं, अपनी मिट्टी से दूर होते जा रहे हैं। और जिस समय भी यदि कोई पौधा अपनी मिट्टी से दूर हो जाएगा, समझिए वो पौधा जो है अपने जीवन के अंतिम क्षण में होगा। तो हम चाहते हैं कि हम मानव, हमें अभी बहुत लंबा लंबी दूरी तय करनी है और हम यदि मिट्टी को छोड़ना शुरू कर देंगे तो हम वो नहीं पा पाएंगे जो हमारे बिहार की तासीर है।
मतलब हम ये कह सकते हैं आपका जो भी पहला लाइन था कि विदेशी बोल और देसी मुर्गा वाला, विलायती बोल, तो आप विलायती बोलिए लेकिन अपना देसीपन मत छोड़िए।
देसी देसी मुर्गी विलायती बोल, देसी है, देसीपन, हाँ,
आप जो देसी, जो अपनी जड़ों से जुड़े हुए हैं वो वो मत तोड़िए, क्योंकि अगर जड़ जी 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 बिल्कुल।
क्योंकि जब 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 आप जड़ से जुड़े हैं तभी आप जीवित हैं। जिस दिन आप जड़ को छोड़ देंगे, आपकी मिट्टी जिस दिन आपकी जड़ को छोड़ देगी, हम कहें कि हम नहीं छोड़ेंगे, जिस दिन हमारी मिट्टी हमारी जड़ को छोड़ देगी उस दिन हम खत्म हो जाएंगे।
तो मैं जो समझ पा रही हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है गांव के लड़का के माध्यम से जो जड़ें थोड़ी कमजोर हो रही है, आप उसमें मिट्टी भर करके उसको मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं कि नहीं अपनी जड़ों के पास वापस आए।
मजबूत करने का प्रयास कर रहे हैं। और चूंकि चूंकि मैं कवि हूँ तो कवि के पास शब्द के अलावा तो कुछ होता नहीं है, और जब शब्द से ही हम प्रयास करते हैं कि लोगों को आकर्षित कर सके, लोगों को जोड़ पाएँ कि हम गांव से क्यों हमें जुड़े रहना चाहिए। और आप देश के किसी कोने में चले जाएं, मैं देश क्यों, आप दुनिया के किसी कोने में चले जाएं, लेकिन आप जब ऊंची पंक्ति पे पहुंचेंगे तो वहां कोई ना कोई गांव का लड़का ही बैठा होता है।
बिल्कुल बिल्कुल, गांव का ही लड़का वहां मिलेगा आपको, क्योंकि हमारा देश जो है गांव के लिए ही जाना जाता है कि ये गांव, अगर गांव नहीं होते तो ये शहर भी नहीं होता।
जी। जी। और मतलब हमारा देश, खासकर हमारा बिहार, यानी हम बिहारी, हम ठेठ अपने आप को गवई कहलाने में ज़्यादा अपने आप को गौरव महसूस करते हैं।
और यहाँ पे मुझे लगता है और भी लोग बिहारी है इस प्रोडक्ट के साथ। जो ये जो गांव का लड़का जो आपने ये किया है, ये T-शर्ट भी बिहार में ही बन रहे हैं,
हाँ, T-शर्ट बिहार सबसे, देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि जब एक बिहारी लड़का या एक गांव का लड़का अपने गांव की मिट्टी पे जो मतलब उत्पाद बन रहा है और वहाँ यदि वो उसको पहनेंगे तो उसकी जो खुशबू है ना, वो जब एयरपोर्ट पे चलेंगे तो वो खुशबू साथ लेके जाएंगे वहाँ पे, तो ये एक बड़ी बात है।
साथ साथ लेके जाएंगे। बिल्कुल जी, बिल्कुल, बहुत बढ़िया बात बोली आपने। बिहार का प्रोडक्ट, बिहार के पंक्ति और बिहार के लोग जब ये एक साथ जब हो जाएंगे तो सोचिए धमाल तो करेंगे।
अब अभी अभी ये चूंकि ऑनलाइन पहले उपलब्ध था और ऑनलाइन में क्या होता है कि हम चाहते हैं कि हर लोग ऑनलाइन खरीदने में सक्षम नहीं होते या वो टेक्निकली साउंड नहीं होते, तो इसके लिए चूंकि बिहार उद्योग ने एक बहुत अच्छी पहल की है युवाओं को जोड़ने के लिए, और ये हमारा मौका आज है कि गांव का लड़का T-शर्ट आज मतलब प्राइम लोकेशन, यानी मैं कहूँ कि बिहार के सबसे प्राइम लोकेशन गाँव ये खादी मॉल में आज उपलब्ध हो रहा है।
तो ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है?
ऑनलाइन ऑनलाइन भी उपलब्ध।
ऑनलाइन कहाँ पे अवेलेबल है ये?
ऑनलाइन एक्चुअली पूरे देश भर के कवियों और लेखकों की पंक्तियों के साथ प्रोडक्ट बनाने वाली एक कंपनी है the quotes store. The quotes store ने इसको लॉन्च किया था विश्व पुस्तक मेला में।
अच्छा, कोट स्टोर में जिसमें कोट हो,
हाँ हाँ, सिर्फ ये मतलब इसके प्रोडक्ट में सिर्फ कोट्स होते हैं, कविताएं होती हैं या फिर कोई किसी उपन्यास की अच्छी पंक्तियां, तो वो द कोट्स स्टोर एक युवा द्वारा स्टार्टअप है, तो उन्होंने इसकी शुरुआत करी थी। तो ऑनलाइन तो ये उपलब्ध हो ही रहा था, लेकिन अब ये ऑफलाइन होगा, ये आपके खादी मॉल में होगा।
मतलब ये प्राइम लोकेशन में गांधी मैदान में जो खादी मॉल है वहाँ पे ये T-शर्ट अवेलेबल है विथ दिस कोट, गांव का लड़का, जो भी इसको लेना चाहे यहाँ पे आ सकते हैं। और जो सबसे अच्छी बात है कि इसमें जो ये पंक्ति लिखी है वो हमारे बिहारी कवि ने, कवि की लिखी हुई पंक्ति है, और जिस जिस पर ये पंक्ति अंकित है, जिस T-शर्ट पे, वो भी हमारे बिहार का ही है। हम आइए जानेंगे इसके बारे में कि ये प्रोडक्ट कहाँ बनता है और कौन है इसको बनाने वाले। आ, सर आप,
हाँ, ये जो प्रोडक्ट है ये बिहार के चनपटिया स्टार्टअप जोन है, वहाँ पे ये बनाया जा रहा है। और उसमें हमारे कवि जी ने अपनी जो टैगलाइन दी है उसको मद्देनज़र रखते हुए इन्होंने जो भी हमारा अच्छा प्रोडक्ट है और वो हम लोग टैगलाइन लिख के इसको मार्केट में लाए हैं। और पटना के सबसे प्राइम लोकेशन गांधी मैदान के खादी मॉल में हमको एक जगह मिला है इस प्रोडक्ट को मार्केटिंग करके बेचने के लिए।
तो कैसा लग रहा है आप लोग को ये अभी जो आपने ये लॉन्च किया है?
आ, मतलब एक कवि के लिए इससे बेहतर तो कुछ हो ही नहीं सकता कि यदि उसकी पंक्ति आ, मतलब एकदम मॉल में उपलब्ध हो और लोग इसको पहन के घूमें।
तो इससे बेहतर तो कुछ हो ही नहीं सकता हमारे लिए कि यदि हमारी पंक्ति को लेकर के लोग आकर्षित हो रहे हैं और उसको पहन के घूम रहे हैं तो एक हमारे लिए सौभाग्य जी।
मेरा एक सवाल है संजीव जी, गांव का लड़का तो आ गया, अभी क्या अब इसके आगे भी कुछ और आने वाले हैं? आप गांव की लड़की भी आप।
गांव की लड़की, क्योंकि गांव गांव का लड़का बिना गांव की लड़की के का अधूरा है वो। तो जब तक गांव का लड़का तो आया, लेकिन गांव की लड़की बहुत जल्दी आ, मतलब मेरे ख्याल से ये फिफ्टीन ट्वेंटी डेज में गांव की लड़की आ जाए।
चलिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारी तरफ से आप लोगों को। इसी तरह आप लोग काम करते रहे और युवाओं को अपनी तरफ आकर्षित भी करते रहे, ताकि वो जुड़े आपसे, आपके टी शर्ट्स भी ले और आपके काम से भी जुड़े।
शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया, धन्यवाद।
लोगों को काम भी, रोजगार भी मिले। अगर आपने ये डाला है, फैक्ट्री डाली है, तो ऑब्वियस है कि लोग भी चाहिए होंगे, तो वो लोग भी जुड़े। हमारा, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है। इसी तरह आप लोग बिहार का नाम रोशन करें पूरे विश्व में। और चलते चलते हम चाहेंगे कि जिस पंक्ति, जिस कविता से आपने ये पंक्तियां ली हैं, वो कविता हमें चलते चलते, कवि हैं तो कविता सुने बगैर तो छोड़ेंगे नहीं आपको।
ज़रूर ज़रूर, चूँकि आप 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 नहीं कहते तो फिर आपको हम ज़बरदस्ती सुना देते, क्योंकि एक कवि जब तक कुछ सुनाएगा नहीं तब तक उसका पेट भरता नहीं। आप कितना भी चाय लस्सी पिला देंगे, वो बिना कविता सुनाए तो जाएगा नहीं वो।
नहीं, बट हम तो जबरदस्ती कविता सुनने वालों में से हैं कि भाई सुनाओ हमें कविता।
<laughs> तो मैं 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 गांव का लड़का जो एक सीरीज़ है मुक्तकों की, मैं उसका मतलब उसकी चार पंक्तियां यहाँ सुनाने का प्रयास करता हूँ। और इस खुशबू के साथ कि जब गांव का लड़का शहर की ओर जाता है तो उसके ज़हन में आ, उसके आ, उसकी आत्मा में गांव के अलंग आरी खेत खलिहान बसा होता है। तो कैसा होता है गांव का लड़का और कैसे पहुंचता है वो शहर में, मैं वो चार पंक्तियां रखता हूँ।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
अलंगों आरियों पगडंडियों सा गांव का लड़का। कैसा होता है गांव का लड़का कि अलंगों आरियों पगडंडियों सा गांव का लड़का, शहर के चौक ऊंचे मंजिलों सा गांव का लड़का, जो नासा इसरो गूगल सहित मेटा को भी भाए, जो नासा इसरो गूगल सहित मेटा को भी भाए, वो दिल से है अभी भी खिड़कियों सा गांव का लड़का, वो दिल से है अभी भी खिड़कियों सा गांव का लड़का। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत।
बहुत thank you, thank you so much Sanjeev ji.